दिल्ली के घर में भयानक गोली बारी हुई जहां रहने वाले कपल में पूनम चोपड़ा को हॉस्पिटल पहुचने पर मृत बता दिया गया उसका पती संजीव चोपड़ा जिंदगी और मौत के भी जूल रहा था दिल्ली में लूट की बारदातें लगातार बढ़ रही थी क्या ये गोली बारी और डकैती भी ऐसी एक घटना थी इन्वेस्टिकेशन शुरू करने से पहले ही संजीव के पिता उसकी बुआ के लड़के बलराम जलोटा और बल्लू पर उंगली उठाते हैं जो पहले से ही अपरादी था और एक मर्डर केस में अंडर ट्रायल था हैराम करने वाली बात थी कि पूनम की तरफ से उसके भाई मनोच खोसला ने अपनी बहन पर हुए हमले के लिए संजीव को ही सिम्मेदार बताया खबरी नदीम ने एक चौकाने वाला खुलासा किया उसने हमला करने वालों के नाम कमलेश रंजन और पंकच दास बताये उसने पूनम के दोस्त मनीश कालरा का नाम भी सामने रखा जो अमीर था और ब्याज पर पैसे देता था संजीव का अफैर था इसका पता लगाने के लिए पूनम ने एक प्राइबेट डिटेक्टिव गिरीश रावत को हायर किया था गिरीश रावत ने माहिरा तलवार नाम की लड़की से संजीव का अफैर कन्फर्म किया अफैर था? बिल्कुल था चौखाने वाली बात मनोच के बारे में भी पता चली कि उसका अपनी बहन के साथ जगडा था मनोच मुझे सिर्फ पैसे चाहिए एनिहाओ तुम बहुत सल्फिश हो पूनम पुलिस अब भी उस माहिरा तलवार तक नहीं पहुची थी जिसका संजीव के साथ अफैर था अब आगे अब आगे पूनम मुझे ब्लैक मिल कर रही थी तेरे लिए अच्छा यही होगा कि तु सरेंडर कर दे लेकिन सिर्फ मैंने कुछ किया ही नहीं है अगर तुने सरेंडर नहीं किया ना तो हम तेरे जीना दुश्वार कर देंगे और तेरे वो दोनों साथी इस पड़ाव पर ये केस सब के सामने था साफ था कि मनीश कालरा ने इस अपरात को अंजाम देने के लिए दो हिस्ट्री शीटर्स को पैसे दिये थे लेकिन क्या ये केस वाकई में इतना साफ था जैसा की सूचा जा रहा था संजीव की कंडीशन में कोई इंप्रूब्मेंट हुई पेशिंट ट्रीट्मेंट पर रिस्पॉंड करा लॉक्तर संजीव बात करने की कंडीशन में कब तक आ सकता है ये बता पाना मुश्किन लेकर इतना कंफर्म गाई कि पेशिंट सर्वाइब कर जा यामने जी यां हॉस्पिटल में कोई माहिरा तलवार नाम की लड़की आई थी संजीव से मिलने नहीं परिम माहिरा तलवार कौन ये बता था तू आएगे माहिरा तू आएगे नाम चुड़ो पाहिरा तू सिर्फ जबरदस्ती कर सकते हो ना सबरदस्ती हो या मर्जी से मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता महिरा अगर मैं पुलिस को जाके ये बता दू कि तू मुझे हर्ट करने के लिए मुझसे बदला लेने के लिए ये सब कर रहे हो तो अरे शौक से जाओ अरे तुम्हें तो जाने की भी ज़रूरत नहीं है ये दिकत को जड़ से हटा देते हैं ना संजीव सेम कॉफी शॉप सेम टेबल तुम्हारे आवास एक तम क्लियर सुनाई दे रही है शेहर में बहुत सारी रॉबरीज हो रही है लेकिन अभी तब कोई पकड़ा नहीं गया है तो ऐसी ही किसी एक रॉबरी में पूनम भी तो मर स करती है मैंने उसे नहीं मा रहा है तुम्हारा यह खुबसूरत चहरा चेल की सलाखें कभी सोचा है तुम्हें जेल में पुलिस तुम्हारे साथ क्या क्या करेगी खड़ी क्या हो तुल कपड़े उतारो राउन साथ करा है कुल्हारा थे तुम्हारा klar ri कोई होश्यारी निए परना यही ठोग दूँगा तीन सेगंडे तर पास एक तो रिचे अप्टेगा प्लाटने चेकार जिए मेरे पीछे टाइम और एनरजी दोनों वेस्ट कर रहे हैं अप लोग उस मनोच खुसलाग उठाना चाहिए था अपको पूनम के कहने पर तुमने किसे हायर किया दो इस सवाल का जवाब यह है कि ना तो मैंने किसी को हायर किया ना ही पूनम के वाईयात खैल को पूरा करने में मैं उसकी कोई है मैं सब कुछ बदाऊंगा आपको लिकिन आप मेरी बात पर यकिन नहीं करेंगे आप रिसोर्सेज वेस्ट करेंगे मेरे पीजे खबरी लगाएंगे लेकिन आपको मिले का कुछ है क्योंकि मैंने जो कुछ किया है बड़ी सफाई के साथ किया है सर मैंने इसके जानते हैं मनोझ खोष्ला के बारे में शोर की दाड़ी मितिन का मरुज है वो थाई इसको अचा पुनम के बारे में एक बात और माधा ताओको मैं पुनम करतन तक धसी विशिक भी एक करोड से जादा उस सारा पैसा मनीश कारला नाम की बंदे से लेती थी उनम की गर्दन थी उसके हाथ में तो पूनम के पास मनोच की गर्दन दबा के पैसे निकलवाने के लावा प्रयोड रास्ता नहीं था वो मनोच खोसला पे जोर दे रही थी कि वो फ्लैट बेज कर इस मनोच मुझे सिर्फ पैसे चाहिए एनिहाओ जरूरत है मुझे आप चाहे तुम मार्केटेट पे 50% कैश दो या फिर फ्लैट पेज कर मुझे पैसे दो इतना सब कुछ जानते हो तो ये बात पहले क्यों नहीं बताई किरीश सार आप इंवेस्टिकेशन करते हैं तो बात हुई तब मैंने ठान लिया कि इस किलर को मैं भी तो और भूनना शुरू भी कर दिया आपके ऑफिसर को मैंने संजीव का दूसर नमबर दिया चेक कीजिए देखिए माहिरा तलवार को टूंडेसर उसके चैट मैसेज चेक कीजिए और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि पूनम ने यह प्लान रचाई नहीं है रूट दिखाने का कोई इंगल थाई नहीं है यह बात तो कोई भी अपनी परिशानी में अपने परसनल भास निकालने के लिए कर सकता है और पूनम ने भी सिर्फ और सिफ सोचाई था और वो इसलिए क्योंकि वो काफी डिस्टब थ हाई यह शायद कोई ठोस लीड दे आपको और वैसे मैं तो आपके लिए अवैलेबल हूँ 24-7 थैंक यू हलो माहिरा तलवार जी मैं असिस्टेंस अब इंस्पेक्टर आर्थी त्रिवेधी बोल रही है जी बताइए बात कर निये तो कब आ सकते हो रसीख विहार पोले स्टेशन माम कल मेरा वीकली ओफ है तो मैं कल आ सकती हूँ ठीक है सुबह साड़े दस बजे रसीख विहार पोले स्टेशन सर यह है कमलेशन जेन का नंबर सर पर मैं जो करवाना चाहता था वो ऐसे नहीं होना था दो और क्या-क्या करना चाहता था मनीश काल रहा सर पूनम के घर पे अटाक का प्लान था ही नहीं और प्लान में उसके हस्बंड संजीव को किसी भी तरह का हाम पोचाने का कोई इंटेंशन नहीं था हमारा क्योंकि सर उससे मेरी कोई दुश्मनी है ही नहीं सर मैं मानता हूँ कि मैंने पूनम को मारने के लिए कमलेश को सुपारी दी थी लेकिन ये काम ऐसे नहीं होने वाला था सर कमलेश ने मुझे बताया था कि वो इसे रोड अक्सिडेंट में करेगा उसके घर पे नहीं ताकि पूनम का मर्डर एक हाथसा लगे पूरा प्लान डेटी है सेट कुछी दिनों में आपका काम हो जाएगा अब तब तो काम हो जाना चीए था ना कमलेश उन्हें मुझे आई दिन धंकी दे रही है मैंने चाहता कि वो पूरी प्लान है के अरे सेट आप बेफी कर रही है पूरी फिल्डिंग हो चुकी है उन्हें का पार्लर जाती है किस रास्ते से घर जाती है सब पता चल गया किलिंग भी नहीं लगेगी पूरा का पूरा एक्सिडेंट ही लगेगा सर कमलेश ने बताया था कि वो एक काम रोड एक्सिडेंट में करेगा पर जो हुआ वो प्लान का इससा था ही नहीं मेरा भरुसा कीजिए सर तेरा भरुसा करें मनीश कालरा मुर्डर की सुभारी दिये तूने और उस हिस्ट्री शीटर ने तुझे एक्सिडेंट बताया उस हिस्ट्री शीटर की बात का भरुसा करें सालेक, कमलेश, रंजन को बिलिट काऊंगा और साथ में तुझे भी पूनम के मर्डर के बाद इसी नंबर पर बात वी ती तरी कमलेश कैसा यह नंबर तो बंद है उने नहीं मार रहा है पूनम को पूनम के मरने के बाद वो बाकी के पैसे तक लेने नहीं आया और हम इस पर विश्वास कर ले और सच कह रहा हूं सर यह किसी और का काम है मैं सिर्फ पूनम को मरवाना चाहता था क्योंकि तंग आ गया था मैं उससे एक तो मेरे लोन के डिर करोर उपे नहीं लोटा रही थी और उपर से सर इस दो नाओ की सावारी में मेरा जीना मुश्किल हो गया था पस गया था सर मैं तुमने आज तक एक भी इंस्ट्रॉल्मे पर हम तो लवर्स है न मानिश अलिकिन यह लून हमारे लवर्स वाले एंगल का हिसा नहीं है पुनम तुम्हें कैसी बाते कर रहे हो मैं नो मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए मैने वो पैसे तुम्हें अलोन दिये था नहीं दोनों पालर को मिला कर भी कुछ रास रटन नही इसलिए तो पैसे वापस मांग रहा हूं पुनम मैं मार्केट से अलग नहीं हूं मुझे भी पैसो की जरूरत है पर आचानक यह पैसो की बाद कहां से आगे मनिश क्या मैं तुम्हें वो सब कुछ नहीं दे पाई जो तुम्हें खुशी दे सके जो तुम्हें चाहिए था मुझे को यह तरफा नहीं मिला है पुनम तुम्हें भी मुझे सारी खुशिया मिली है पुम्हें हो क्या गया मनिश पुनम आज के बाद हम ऐसे नहीं मिलें आज ही आखरी था आज के बाद इस बिसनस तुम प्लीज मेरे पैसे लोटा दो और बूल जाओ कि हमारे बीच में कुछ हुआ भी था अवंतिका अमा राइट उसी के वज़े से तुम मेरे साथ यह कर रहे हो ना तुम तो गय मनिश बेस्ट लॉयर हायर करूंगी और रिधी मेरे साथ रहेंगी और एली मनिश में इतना पैसा मांगूंगी न कि तुम सड़क पर आ जाओ अब अवंतिका मैं सो रहते ना उसके साथ मैं बहग गया था अवंतिका उन्हों बस मेरी क्लाइंट है लेकिन आप तो मुसके क्लाइंट हो अधर में उसके साथ गुलचरे उड़ाते हैं अब ये बात में सब को बताओंगी रिधी को भी और को भी अवंतिका हम बस फिजिकल हुए थे एक बार बार डाइवर्स हो जाने तो फिर मैं भी दून लोंगी किसी सिर्फ फिजिकल होने की अवंतिका चलाओ मात रहो उसी के पास शादी करो यह बार में जाओ मैं तुम्हें रास्ते पर लादूगी बरबाब कर के छोड़ा अवंतिका को आचानक सब कुछ पता चल गया राइट जिसका अफिव किसी और के साथ चल रहा है तुम्हें मैं क्या करूँ पूनम देखो तुम प्लीज मेरे लोन के पैसे मज़े लटा दो और भूल जा कि हमें दूसरे को कभी जयनते भी हम दोनों के भी जो कुछ वा उसमें हम दोनों की मर्जी तो जब चाहो तुम अज़े धंकारी थी और भार पूनम सरावंतिका तुम मेरी वाइफ है मैं उसे नहीं छोड़ सकता अगर पूनम ने तो सारी लिमिट्स क्रॉस कर देथी साथ एज तुम्हें बरबाद कर दूँगी मनिश कहीं कर नहीं चोड़ूगी तुम्हें नहीं तुम्हें नहीं तु किया क्या है पुनम? imposed रेप रेप किया है तुम मेरा मनेश नहीं नहीं जोसे नहीं गुट़ूअ तुमने मुझे लोन तिया उसे वापिस लने कलिए तुम मुझे बलैक्यल कर रहे हैं है और जबरदास रेरा करा है पस यही बात में प्लेस्टेशन जाके बोल दो नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकते पुनित नहीं बिल्कुल कर सकते इंफेक्ट मैं ऐसा ही करूँ था दोनों के बीच में पिस्ता जा रहा था सर लेकिन अपनी फैमिली करसम खाके कह रहा हूं कि मैंने यह नहीं करवाया जे कि सेंबर पर कमलिश से बात होई थी यह क्या करती है कमलिश जिमा खराब हो गया है यह खबर पढ़के मैं खुद है रहान हुएं उसका आक्सिडेंट होगा अरे सेथ हमने कुछ किया ही नहीं है जोड में बोलो मैं क्यो जोड बोलूँगा सेथ मैंने सुपारी उठाईए क आले तेरे जैसे मास्टर माइंड और कमलेश जैसे हिस्ट्री शीटर पर भरुसा करने लगे न तो हमें नौकरी छोड़के घर बैठ जाना चाहिए मैं गाजियाबाद निकल रहा हूँ, गंज सेलर उस्मान शेक पकड़ा गया है कमलेश शंजर पंकिसदास के फूड़ो मिल गएं सर, जल्दी पगड़े जाएंगे आर्ती को मायर और संजीव के चैट मेंसेजिस मिले हैं, मायरा को बला है इंपारी के लिए उदर भी कोई प्लानिंग चल रही थी अभी तर पिछे क्लियर ने है सर, तंजीव और मायरा का भी अफेट चल रहा था पूनम से छुटकारबानी के बाद चल रही थी जितने लोगों का पता चलना है, सब के पास अपना अपना मोटिव था सब अपनी अपनी प्लानिंग में लगे तर ये पूनम का भाई मनोच खुजला इसको भी उठवाता हूँ इस रॉबरी का मर्डर के पीछे के शड़यंतर की दस तक हर तरफ से आ रही इल्जाम किसी पर भी लगाया जा सकता था या तो पूनम पर जो मर चुकी थी या फिर संजीव पर जो बेहुशी की हालत में था हर एक का मकसद और इरादा बिलकुल फिट हो रहा था लेकिन असली गुनेगार अब भी पहुंच के बाहर था मैंने बन्लू को 0.25 खुलिट गन बेची थी यह मैं यादव साब को पहले ही बता चुका हूँ लेकिन यह वाला कांड किस ने किया यह मैं नहीं जानता मैं बस गन बेचता हूँ साब उसे चलाने का फाम नहीं करता बन्लू को कितनी गन्स बेची है दो कब यह कोई एक महीना पहले मतलब उसके बेल पे बाहर आने के बाद हाँ कहाँ अबे बजार मतलगा उस्वान सीधो वो 0.25 कोलेट निकालो आसा आथ में भीज़ गो लिया लगना जज़ गई आथ में का दाना मक्खन है मक्खन मक्खन तो है अज़रो साथ इसके वो सालेंसर भी देना एक या दोनों के लिए दोनों के लिए दू सालेंसर्स खरीदे थे उसने जी दो .25 कोलेट गन 20 गोलियां और दो सालेंसर्स ये सारा समान बल्लू ने करीए इक महीना पहले खरीदा है मनुझ को उठा लिए है सर उसे भी इंटरूगेट करूगा कर लो जैस्वाद लेकिन हमारा प्राइम सस्पेक्ट बल्लूई है मनीश कालरा भी शायद सच बोड़ रहा है कि उसमें प्लान किया था सुपारी किलर कमलेश के साथ मिलकर लेकिन काम जरूर बल्लूई कर गया सब मुझे माहरा के चैट्स मिले संजीव और किसे शोयब नाम के बंदे के साथ उसके जो चैट्स उसे काफी कुछ मिला है शोयब के मेसेज़स से लग रहा है कि शोयब माहरा को ब्लाक मेल कर रहा है तो उसमें मेसेज भीजा कि मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुमने कैसे प्लान बनाया और कैसे अंजाम दिया मैं उन दोनों को भी अच्छे से जानता हूँ जिसे तुमने भेजा था फोन करो अभी शोयब कौन है यह तो वही बताएगा मैंने दो कॉंस्टिबल भेजें उसे उठाने के लिए बस इन मैसेजस से यह लगता है कि शोयब काफी कुछ जानता था और इसी वज़े से वो महरा को ब्लाक मिल कर रहा यह हो क्या रहा है मनीश का पूरा चिठ्था खुलता है वो एक्सिडेट का फ्लान बता था बल्लू का सब कुछ क्लियर दिखाई दे रहा है गंस खरीदना, सालेंसर खरीदना और अब यह शोयब और महरा की नई एंट्री हो रही है सर इस केस में सब की किसी न किसी से रंजिश रही है यहां तक कि पूरम और संजीब के बीच भी कुछ भी ठीक नहीं था सब लोग बस एक मौके की तलाश में थे पल्ली और उसके आसपास के इलाकों में पलराम जलोटा और फल्लू की बड़े पैमाने पर तलाश शुरू माहिरा तलवार के एंगल को भी अंदेखा नहीं किया जा सकता था उसके चैट मैसेजिस से साफ पता चल रहा था कि वो भी पूनम से छुटकारा पाने की फराख में थे संजीब जो उन हमलावरों के बारे में बता सकता था वो अब भी बेहोश था यार संजीब को होशी ने आ रहा है परिशानी की दुगात है यार वो ऐसे ही रहेगा क्या पूरी लाएगा नहीं यार ऐसे मत पूर सब ठीक हो यमना संजीब के अकॉंट पे तो सिफ 6 लाक रुपे और वो बलू 15 लाक रुपे के लिए उसके पीछे पड़ा वाता है संजीब देता भी तो कैसे कैसी हालत में पहुचा दिया हमारे बैठे को डॉक्तर भी कुछ बता ही ने रहे संजीब को कब होश आएगा बोल रहे हैं बाकि सब ठीक है जब सब ठीक है तो वो होश में क्यों नहीं आ रहा है संजीब चोपडा के माता-पिता इस बात से चिंतित थे कि संजीब को कब होश आएगा और कब उसकी हालत फिर पहले जैसी सामान ने होगी वहीं दूसरी और पूनम के माता-पिता अब भी अपनी बेटी को खोने के गम से उभर नहीं पाये थे और नहीं उनके परिवार कोई अंदाजा था कि संजीब और पूनम के बीच वास्तव में हालात कितने बिगड़ चुके थे हाँ मेरे और पूनम के बीच में फ्लैट को लेकर नोगजोख हुई थी लेकिन इसका मतलब यह नहीं है सर कि आप उसके मर्डर को लेकर के मुझपे शक करें मैंने संजीब का नाम ली इसलिए आप मुझसे पूस्ताश करें तुमने संजीब पर तो आरोब लगाया और अपने जगड़े के बर में कुछ नहीं बता अभी तुम यह बताओ पूनम के साथ जगड़ की वज़े कोई और भी देखे है बिजनस में लॉसेस की वज़े से पूनम को फ्लैट में हिस्सा चीए था वो फ्लैट जो मेरे फादर पहले ही मेरे नाम कर चुके थी और तुम उसे कुछ देना नहीं चाते थे और अब तो देनी के ज़रद भी नहीं पड़ेगी वो तो रही नहीं कैसी बात कर रहे हैं मैं अपनी बहन पूनम को क्यों मारूँगा सप पूनम ने मुझे कॉल किया था ये बताने के लिए कि उसे संजीब से डर लगने लगा है संजीब उसे मारने की प्लाइनिंग कर रहा है और अब संजीब के फादर बीच में बल्लू का नाम घुसर रहा है सर आप ही सूचे बल्लू क्यों मांगेगा पंदर लाग एक शौशन मांगने वाले को ये पता होता है कि सामने वाला पैसे दे पाएगा या नहीं दे पाएगा संजीब का रियल इस्टेट का बिजनस बिल्कुल ठंडा चल रहा था और उधर पूनम सर पूनम ने भी जो थर्ड ब्रांच खोली थी अपने पार्लर के उससे भी कोई खास रिटर्न नहीं आ रहा था सर पूनम ने बहुत पैसे लोन पे लिये हुए थे और लाकों रुपए दो उस ने संझीब को दिया थे उसके पैसे भी रख लिय है और उसका मडर भी कर दिया संजीब मडर करें का प्लैन? हुमेरे तुमारी बेंग के तरफ से भी मिला है वंजाब और भी बहुत कुछ मेरों संजीब और पुनम की अफेर्स भी मिले होंगे लेक Chronist हूँ आ पाज अज संजीब जिन्दा है और मेरी बेहन मर गए अगर मेरी बहन नयीग मक्या हूं तो आज वह जिनkkie सर आपको मेरे बारे में जो पता करना है जिससे पूछाज करनी है कर लीजिए लेकिन सच यही है जो मैं कहा रहा हूं इन सब के पीछे संजीब है सर गोली गलती से संजीब पे चल गई होगी और वो विक्टिम बन गए कहो तो तुम्हारे और संजीब के सारे मेसेज़ेस दिखाऊं काफी परिशान थे तुम दो उन्हें संजीब को नहीं छोट रही थे तुम्हें लगा हॉस्पिटल नहीं जाओगी तो पुलिस के रिडार से बच जाओ मैं हॉस्पिटल जाती भी तो क्या करती संजीब से मिलने से पहले मुझे हजार सवाल के जवाब देने पड़ते संजीब और मैंने कई बार डिसकस किया कि हम आगे क्या करेंगे लेकिन संजीब में कभी हिम्मत ही नहीं थी कि वो सीधा-सीधा जाके पुनम से बात कर सके कि बात समंदे की कोशिच करें पिछले एक दाट इस साल से मेरा बिजनस बहुत डाउन चल ला है और मैंने पुनम से बहुत सारे पैसे और पुनम ने भी वो पैसे सामने से लोन पर उठा है मतलब तुम उसे इसलिए नहीं छोड़ सकते क्योंकि तुमने उससे पैसे लिये हैं वो मुझे नहीं छोड़े ही बहुत खतरना का वरत तुम्हें तुम्हें आलग हो तुम्हें अचानक हो क्या गया है जब से हम मिले तब से अब तक अम दोनों की बीच काफी कुछ बदल साफ साब बोलो क्या कहना है मैं जानता हूँ तुम्हारे लाइफ में मेरे लाइफ में कोई है तुम पीछा कर रहे हो मेरा ये मतलब नहीं था तो फिर क्या मतलब था क्या मतलब संजू मैं कि तुम्हारे मतलब की कोई मिल गई है तुम्हें तुम्हारे लिए पचास लाग क अलोन उठाया है मैंने और तुम बड़े अराम से हजम करके अलग होना चाहते हो मुझसे नहीं बस मैं सोच रहा था कि क्या वैसे भी हम दोनों एक दूसरे से खुश है कि है सब समझ में आ रहा है समझ भी आ रहा और दिख भी रहे तुम्हें कोई खुश करने वाले मिल गई और तुम्हें एक बड़ी ऐसी खिच्डी बनाई या मुझे सर्व कर रहे ऐसा कुछ नहीं है और ऐसा होना भी नहीं चाहिए साजी अकर ऐसा हो तो तुम्हारा क्या हालों कर तुम सोच भी नहीं सकते इंडियकली मैंने उसे डिवॉर्स की बात की तो उसके अंदर का फूथ बारा ले अगर पूनम ही हमारी सारी दिक्कत है तो इस दिक्कत को जड़ से खतम कर देते हैं देखो शेहर में बहुत सारी रॉबरी हो रही है और अभी तक कोई पकड़ा नहीं गया है तो किसी एक रॉबरी में पूनम मर भी तो सकती है नहीं मायरा ये solution नहीं है इससे तो सब बरबाद हो जाएगा तो फिर हमें आबाद करने का कोई और प्लान है क्या तुम्हारे पास मैं अपनी बात आगे बोल भी नहीं पाई थे कि संजीर ने सुनने से भी इंकार कर दिया पर तुमने ये सुचा कि ये रॉबरी वाला प्लान काम कचा है हाँ और उसका नतीजा मैं आज तक भुगत रही हूँ जिसके मेसेज़ेस ट्रेस करके आप मुझ तक पहुँची है शोयब उसमें मेरी सारी बाते रिकॉर्ड कर ली थी और उसके बाद उसमें मुझसे जबरदस्ती बहुत कुछ लिया है मेरी इज़त जोयब कॉलेज में मेरा बॉइफरेंड था लेकिन अब नहीं है और ये बात उससे बरदाश ही नहीं होरी वो मेरा बीच्छा करता है उस रिक़ॉर्डिंग से मुझे बलैक्मेल करता है टेरी कुछ लाहक ही नहीं बची है सब चंट नहीं है सब चांथा ना तू पोंसणी ही चोपा यय घ्री डाका किसने डाला मैझम मुझे कुछ नहीं पता त्ल तुने महिरा को ब्लाक्मेल किया उसे होटल में बुलाया ब्लाक्मेल करके से यूज किया मैं तो इसको प्यार करता हूं मैं इसको प्यार कहते हैं प्यार कहते हैं इसे बता वो दोनों किलर्स कॉन थी किसने भेजा था उन्हें माहिरा ने लोल मैडम मुझे सच में कुछ नहीं मैं ने कि पता मैडम मैंने तू बस Sanjeev और मईरा की बाते सुनी थी और माईरा को वापस पाने के लिए मैंने उनका वीडियो बनाया और इसको प्लेकमिल करने लगया बचमा अपनों पड़ोम के सब यह अपको पक्ड़ के माफिमाम नुगाद। sir मनौर इस केस में थीप इन भीट सुना शौक्ड नोगे थे पाई बहुत ज़ेत Oreo भाही बेंगे पह्लेटे से इसे फफागड कुछ नहीं चला था आनदीम, बोल, बलू की कोई ख़बर? कि कमलेश हाथ लग जाए, तो पता चल जाए कि कमलेश के दिमाग में क्या चाहिए? कहीं उसमें मनीश से कुछ जूट तो नहीं बोला? ठीक है, मैं बात कर साथ वो वाला कमराय साथ कमलेश रंजन, तुमने चोकिया है, उसे भुगतना तो पड़ेगा, मनिश तुमने अपनी कबर खुद को दी, माफ कर दो मुझे, मैं तु बस सब पहले जैसा ठीक करना चाहता था पहले जैसा आप कुछ नहीं रहा, मनिश, सब कुछ बगड़ चुका है ये दराब तुमने पैदा की, फुनी बन गया फुटो प्राय तेरा साथी पंकर तुमने पता नहीं सब, ये कांड होने के बाद हम अपने अपने रास्ते निकल गया उसके बाद बात नहीं हुई हमारी, वो पोलकाता की तरफ गया था कैश कितना था, और गहना कितना मिल गया काहेगा कैश, तब यो कमलेश जादों खुचारी मत कर समझा, वो मनीश हमारे हाथ में है, प्लैन जानते हम इन चारा रॉबरी तेरे नाम पे डाल देंगे, गोली मार देंगे कोई नहीं आएगा तुझे पूछने कमलेश हाँ सब आप कर सकते हो, पर मुझे मारने से असली मुझीम तो नहीं मिलेगा न, मैं खुद हैरान हूँ, मनीश सेट से सुपारी मैंने उठाया था, मैं और पंकज ये काम सोल अतारी को करने वाले थे, एक्सिदेंट के लिए हमने गारी भी जुगार लिया था, और उससे प अभशकार मैं गिरिश नावत, साइवेट डेटेक्टिव, पहचाना? हाँ, हाँ, पहचाना, बोलो, मैंने आप से काया था कि मैं 24-7 आपके लिए अवेलेवल रहूं का, अबर कया तुमारे पास, तगडी ख़बर है, आप चंडीगर फोरेंसिक डिपार्टमेंट में बात ये चंडीगर वाले मडर केस में बुलेट 0.25 कॉलेट गन से चलाई गई था, तुमें कैसे मालूं कि 0.25 कॉलेट गन हमारे केस में भी शामिल है, थैंक्यू इंस्पेक्टर, आप तो तारीफ करेंगे नहीं तो सोचा महीं थैंक्यू बोल देता हूं, पैसे ही इंफोमेशन मुझे अपने चंडीगर नेटवर्क से मिली थैं, और आज तक चंडीगर पॉलिस को ये नहीं मालूं कि ये डेट बोडी किसकी है, याज ये इंफोमेशन आपके कुछ काम आजे है, दो 0.25 कॉलेट गन, 20 गोलियां और दो साइलेंसर्स, ये सारा समान बलू ने करीब एक म पल्लू का ही काम होगा, हाँ दिल्ली पुलिस हेड़कॉर्टर से वॉन्टेट लिस्ट आई, उसमें फोटो मिला है उसका, पल्लू हमारे यहां से वॉन्टेट, मुर्डर कम रॉबरी केस, मुर्डर में यहां जो गन यूज हुई है, वो 0.25 कॉलेट गन, शाद तुमें भ पुलेट आपको मिल जाएगी सर, प्राइम सीन और बंट बोटी के फोटो भी हैं हमारे पास, पर बोटी हमने क्रिमिनेट करते हैं, पर विक्टिम का DNA प्रिजर्वड है, आईडिटी ट्रेस करने पर दिक्कत इसलिए आ रहे है, तो कि कोई मिसिंग रिपोर्टी मैच नहीं हो पारे हैं, एक अंजान आदमी की चंदीगड में हुई हत्या और उस हत्या में इस्तमाल की गई गई का, संजीव और पूनम के घर पर हुई डकैती और हत्या के केस से निश्चत तोर पर संबन था, मगर इन कडियों को जोड़ पाना और प्राइम सस्पेक्ट बलराम जलो संजीव चोपडा को होश आगया डॉक्तर? जी हाँ, तीन दिन पहले, अब संजीव बात करने की कंडिशन में है, लेकिन मैं आपको पार्च मिनिट से ज़ाद अलाओ नहीं करता हुई इन्वेस्टिगेटिंग टीम को उम्मीद थी कि संजीव चोपडा होश में आकर उन्हें हमलावरों के बारे में पताएगा, कोई जानकारी या सुराग देगा लेकिन क्या बाकर ये जानकारी कुछ अलग साबित होने वाजिव जो कि इन्वेस्टिगेटिंग टीम को पहले से नहीं पता देगा संजीव कैसा लग रहा संजीव कुछ समझ मैं नहीं आ रहा से पता नहीं अब बड़े-बड़े कितना वक्त बीद गया आप उनम के बार में पता चला यकीन नी हो रहा मैं कैसे बच गया तुम्हारे फादर ने तुम्हारे कजन बल्लू का नाम लिया वो धंका रहा था तुम्हें हाँ सर बल्लू नहीं धंकी दी थी मुझे क्या पता था वो सच में ऐसा कुछ करेगा वक्का वो बल्लू ही था? हाँ सर, वो बल्लू ही था अरे क्रोने भई अब बल्लू ने मुझसे पंदरा लाक रुपे मांगे थे मुझे क्या पता, नहीं धूंगा तो अटेक करेगा अपने पकड़ा बल्लू को सर जल्द पकड़नेंगे अब तुम्हाराम करो बस यहीं कनफर्म करना था कि यह सब कुछ बल्लू नहीं किया सर, बल्लू पकड़ा गया? हर जगा पुलिस अलर्ट है उसकी जल्दी पकड़ा जाएगा आप संजीव का खयाल रगिए दोनों भाई है जस्वन गिल बड़ा और मनप्रीद गिल छोटा है अल्मोस्ट हर दिन दिखते हैं हॉस्पिटल में दोनों संजीव और ये दोनों भाई को वालियर में एक साथ ही बड़े हुआ है वालियर में संजीव के गैंट फादर थे हैं संजीव के कॉल रिकोर्स में भी दोनों का नाम था कुछ ठोस मेला है चंडिगर केस को बुलेट शेल एफेसल ने भेजा है मुझे उसी गन से चलिया उन में से किसी एक गन से ये अभी नहीं बता सकता लिकिन जो बुलेट शेल है उसमें सीरीज नमबर है वो उसी सीरियल नमबर के आसबास किया जो हमें संजीव के घर से मिले थी 20 गोलियां खरीटी थी बल्लु ने थी तुमें बजार मत लगा हो स्वान सीधा वो क्वाइन टूफाइट पोलेट निका लो असाथ में 20 गोलिया रांक्स अंकुर शायद इस चंडिगड़ वाली इंफर्मेशन से बल्लु का कुछ पता चली सर बहिने भर से हम हर जेगे हर पुली स्टेशन में तलाश एक भी मिसिंग कंप्रेट मैच नहीं हो रहा है आपके बोलने के बाद हमने सबको दोबारा से सारे डिटेल बेच रदीश तुम चंडिगड़ के 16 और 17 सेप्टेंबर के CCTV फूटेजिस दे सकते हो खासका टोल नाकाब और सारे एंट्री एकजिट पॉइंट्स के ठीक है एक दो दिन दो मुझे है जजवाता है जस्वंत वो बंदा दिखाई दे रहा तुझे कौन वही जो बाइक के पास खड़ा लाइनिंग टीशिट वाला वो दो दिन से यही दिखाई दे रहा है आयार इसको तो अस्पिटल के अंदर भी देखा था मैंने यहलो भई जस्वंत जस्वंत नहीं अभी नहीं जस्वंत अभी लोग डाई डाल हाँ बंदप्रित और जस्वंत संजी के बच्पन के दोस्त है पूचा था मैंने बताया उन दोनोंने पर आप उनके बारे में क्यों पूछ रही है ऐसे ही पूच्टाश करने के तो आदत है हमारी वैसे धनी राम जी आप मुझे बताये कि जस्वंत और मनप्रीत को कैसे पता चला कि संजीव हास्पिटल में है और उसकी वाइफ पूनम की डेथ हो गई है आपने फोन किया था जी नहीं उन्होंने फोन किया था सर चंडिगड के CCTV फूटेज़स के है तक्रीबन 60% फूटेज़स स्कैन कर रहे है पर बल्लू कहीं भी नहीं दिख रहा है डवल मर्डर केस में बल्लू पकड़ा गया अंडर ट्रायल था दो महिने पहले वो बेल पर बाहर आया था पहले महिने वो रेगुलर गाजियाबाद जेल में जाके हाजरी देता रहा उसके बाद वो वहां नहीं गया 14th September last date थी जिए वो हाजरी देने गया था उसके बाद से बल्लू किसी को दिखाई नहीं थी संजीव के घर कांड होने के बाद ना हमें दिखाई दे रहा है ना चंडीगर के CCTV फुटेज में दिखाई दे रहा है ऐसे कहां जा सकता है कि किसी को दिखाई नहीं था एक काम करो संजीव के दोनों दोस्ट जस्वंत और मनप्रीत इनको उठा लो क्या पूछना यह बाद में देखने है और बल्लू की मा उशा देखते ही गोली मार दीजे बल्लू को मेरा बेटा नहीं है वो उनको उठाना नहीं उनका DNA सेंपल चाहिए बल्लू किसी को दिखा नहीं और शायद अब दिखेगा भी आपको मेरा DNA सेंपल चाहिए आपका भी और आपके हस्बन हीरत जलोटा जी का भी क्यों? उशा जी हमें डाउट है कि बल्लू मर्चुकर इंवेस्टिगेटिंग टीम को अपराद का शलयंत्र समझ आने लगा था क्या हो यमना? वो पुलिस जस्वंत और मनप्रीट को लेके गई अब पुलिस को जस्वंत और मनप्रीट से क्या चाहिए? चंदीगर से मिली अंजान लाश के प्रिजर्व किये गए DNA सैंपल्स बल्राम जलोटा और बल्लू के माता-पिता उशा और धीरत जलोटा के DNA सैंपल्स के साथ मैचिंग के लिए किजे गए बैट जाओ सिर्फ एक बार पूछूंगा ये जलीवी बॉडी बल्लू की है न? बूल के ना तो बोलना ही मत CCTV में देखे हो तुम दोनों हमारी मार छेल नहीं पाहोगे तेरा आवाज में चीख निकलेगी लो बंद गए बोतल इतन दिन से प्रेक्टिस कर रहे हो न? चलो अब लगाओ निशाना बहाँ याग बंद करो एक दो तीन में बोटल दनाम और इतनी पास में बोतल बंदा है कि आसानी से बोतल पूटनी चलिए एक है? अब आप इंशन मतलो इसमाई ये सालेंसर लगा है किज़ उपको सुनाई ने देगा किज़ कुछ पता ने चलिए तीन तक दिन्ती में बोतल धलाम देख दो देख किज़ अचे अचे पास प्राड़ आपके प्राड़ अजरे ले लेगा है कौन है? कौन है वोई? कौन है? सर, प्लान हमारा नहीं था सर हमें तो सिर्फ बैसे मिलने वाले थे और घर में कोई लूट भी नहीं थी सर, प्लान हमारा नहीं था सर हमें तो सिर्फ बैसे मिलने वाले थे और घर में कोई लूट भी नहीं थी तो चेक साइन करते ना हैर स guar अशी सजी अशीन ला ले बढ़े हैं कब से तरह हूश मैने का इंतिसार कर रें थे मेरी यहालत तेरी वजह से हुए मनपरियत। लेकिन काम तो हो गया ना यार तेक। काम हो गया ज़िए। अब पताने कभी उड़ भी पाऊंगा यह नहीं। बोलता है काम तो हो गया। भूल सुन्जू, क्या गाम है? तेरे ली जोगी हो गया सब कर दोना है। तो मैंने तुम्हें लोन पर उठा कर दी। उसके बाद इस कोठी पर मेरा नाम लिखवा दो। तो पूलम बरोसा करो मुझ पर। मैं डाइवर्स के बाद में भी पैसे लोटा दूँगा। बेखू समझाये के तुमने मुझे संजीर। मनीश का लोन मेरी सर पर है तो इस बात का फाइदा उठाकर तुम मुझे छोड़कर वो महराई के साथ चले जाओ। पर इनो बाद मैं तुम दोनों को देखकर ना तो खोश हो भादी। मैं दैवोर्स के जिन्देगी बर्बाद कर दूगी रॉजर दूगी तुम्हें। और ऐसा करने से तुम्हारे कलेजी को ठंटक पहुचेगी। यह कुछ भी होगी। तुम्हें आराम से नहीं नहीं। और अहीं बाद डैवोर्स के तू सोच ना प्याद। अड़ा देंगी तुम्हें राफ्त से गड़ा। हमको क्या मिलें। तू बता। 15 लाग। दिये। लेकिन तू यह कांड नहीं करेगा। तू तुम करोगे। मेरे दू दोस्तों को तयार कर। गन चालन की ट्रेनिंग दे। वो करेंगे गा। तभी तो पुलिस को लूट और रॉबरी का केस लगेगा। और मैं बोलूगा के तू एक्स्टोशन के पैसे के लिए मेरे पीछे पड़ गया। तो पुलिस के रड़ार में आये गा ही नहीं। और पुलिस तु तक पहुँश नहीं पाई। देखो शहर में बहुत सारी रॉबरी जो रही है। और अभी तक कोई पकड़ा नहीं गया है। तो किसी एक रॉबरी में उन्हों मर भी तो सकती है। एक तरफ पुलिस को लूट और रॉबरी का केस लगेगा। और दूसरी तरफ तेरा नाम आएगा एक्स्टोशन। पुलिस किसी नतिजे पर पहुँच नहीं थे। और थोड़े दिनों में अपने आप ये केस बंद हो जाए। दनने हो मेरे बैट। मैं सोच रहा था कि अपने खांदान में सिर्फ कमिनल गुद्धी ना मेरे पास लेगा। लेकिन तुम तो मुझ सभी आगेगी सोच रहा। ठमावे। चैस्वन्त और मनप्रीत को सिखा गन कैसे चलाते है। गन पर सालेंसर होना चाहिए। टेंशन मतलो हो जाए। कब करना है फाइनल डेट बताते है। तुम दोनों को मल्लू के साथ चल्डिगर जाना होगा। तुमारी ट्रेनिंग वहापर होगी। ठीक। और मनप्रीत, तुम्हें मुझ पर गोली चलानी। बल्लू तुम्हें बताएगा कि मुझे कोल होगरी कहा लगने चाहिए। जहां लगने से अंसे रहूँगा। भूक। जिस दिन ट्रेनिंग खतम होगी उस दिन बल्लू गुरुद दक्षिन देना पुनला होता। कोली सीधे सर में लगने चाहिए। बल्लू को मारना है? बचना नहीं चाहिए लेकिन क्यों संजीव? क्योंकि बल्लू मेन सस्पेक्ट होगा और पुलिस उसे डूढने के लिए जमीन आस्माने कर देगी उसे मारने के बाद इतनी अच्छी तरे से जराना ताकि कोई पैचान न सके और पुलिस के हाथों सस्पेक्ट लगेगा ही नहीं केस अपने आप बंद हो जाएगा कितने पैसे देने वाला तो संजीव? सर्फ पांच लाग पर गल्ती हो गई मेरे हाथ से दो ही गोली चला नहीं थी लेकिन गल्ती से तीन गोली चल गई संजीव पर पर वो भी गल्लत चल गाएगा कौन है? चला अब गोली चला मुझ पर ग्यान से अपे इन गोली क्यों चला दी भाही कल पीसे से जखे भाही Sanjeev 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 तो जी ट्रेनिंग भी दी थी ना दो गोली बोला था तुने तीन गोली चाहाएथी गिंती भी नहीं आती के गुछ और प्लान कर रहा था तू Sanjeev ऐसा नहीं आई गल्ती से चल गई ती जान पूछके नहीं किया, गल्ती हो गई याद, समझ नहीं, फुटा यहाँ से, जब ठीक हो जामार तब पैसे की बात करें, जा, निकला यहाँ से, सर, हमसे तो दोस्तियारी में हो गया सर, आज तक कोई पैसा नहीं मिला सर, इसलिए इतने दिन से होस्पिटल के शक्कर कारता है, पैसा नहीं, किलो के हिसाब से चार्जिस लगेंगे दोनों पर, यह तो नहीं पता तू कब फिर से ठीक होगा संधीव चोगडा, पर जब भी च पूफिवाले काम में लगा दिया और क्रिमिनल बन गया तू में इस तरह से रॉबरी और मर्डर के बारे में सोचा था, लेकिन इन्वेस्टिकेशन में सामने आया, यह असल में हुए अपराध में, माहिरा की कोई भूमिका नहीं थी जी अने रिपोर्ट आ गई है सर, और मैच भी हुई गया होगा संजीव चोपड़ा, जस्वन्त गिल और उसके छोटे भाई मनफरीत गिल पर बलराम जलोटा और पूनम चोपड़ा की हत्या के लिए आई पीसी की धारा 302 के चार्जेस लगे है पुलिस संजीव के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने का इंतजार कर रही है ताकि उसे कस्टडी में लिया जा सके नजाने ऐसे कितने ही उधारण है जहां किसी अपराद को अंजाम देने की लोगों की बेवकूफी भरी सोच उन्हें अपराद के ऐसे रास्ते पर धकेल देती है जहां उनकी इच्छाओं के विपरीत ता उम्र उन्हें इसके नतीजों का सामना करना पड़ता है और वो सलाकों के पीछे पहुंच जाते है फिर भी बार बार यही देखने को मिलता है कि जुर्म की सोच कई लोगों के दिमाग में पनप्ती ही रहती है ऐसे मुर्खता पूर अपराद के बारे में सोचते वक्त दिमाग इतना मसबूत कैसे हो जाता है और वही दिमाग किसी टक्राव की स्तिती से बाहर निकलने का आसान सा रास्ता खोजते वक्त इतना असाहाई क्यों हो जाता है डिवॉस लेकर अलग होने में तकलीफ हो सकती है लेकिन इससे किसी की जान नहीं जाएगी ना खुद की और ना ही किसी और की जर्म की अंधी गली के आखिर में सिर्फ अंधेरा ही मिलता है और साथ ही मिलता है अपराधी होने का विशाप और बचे हुए जीवन को पच्चतावे में काटने की सजा क्राइम नेवर पेज अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ कल रात कौन बनेगा करोड़ पती के करम वीर एपिसोड के बाद आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए केस के साथ और याद रखें